Hello everyone, welcome to Quant Study. ये वीडियो DIRECTION SENSE PART 2 है। सो बिफोर स्टार्टिंग मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है आप वो कर सकते हैं। साथ ही TELEGRAM ग्रुप पे हमने रिसेंटली क्विज़ स्टार्ट किए हैं, तो अगर आप क्विज़ देना चाहते हैं तो आप हमारा TELEGRAM ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो कुछ लोगों के मैसेजेस आ रहे थे कि प्लेलिस्ट को लेके कुछ कंफ्यूजन है, तो इसके लिए आपने क्या करना है, यूट्यूब पे सीधे हमारे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट एक टैब होगी, वहाँ पे जाना है। वहाँ आपको JKSSB नाम से ही प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जनरल अवेयरनेस, JKSSB रीजनिंग और साथ ही मैथ्स। तो आप यहाँ से वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। तो रीजनिंग का आपका ये सिलेबस है, जिसमें से वेन डायग्राम के लेक्चर्स हो चुके हैं। DIRECTION SENSE का पार्ट वन हो चुका है। पार्ट वन में हमने क्या डिस्कस किया था, north, south, east and west, ये चार डायरेक्शंस और इसी के बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस किए थे हमने। आज की वीडियो में हम north east, south east, north west और साउथ वेस्ट इन डायरेक्शंस को भी स्टडी करेंगे और कुछ क्वेश्चंस करेंगे जहाँ पे आपको ऑप्शंस में कुछ ऐसी डायरेक्शंस दी होंगी and we'll see how to solve them, how to approach them. Start करने से पहले मैं आपको DIRECTION SENSE PART 1 का जो ट्राई इट योरसेल्फ क्वेश्चन था उसका आंसर बता देती हूँ। तो काफ़ी लोगों ने इसमें गलत आंसर भी दिया था, सो मैं आपको बता दूँ वो क्यों गलत हुआ होगा आपका आंसर। क्वेश्चन में पूछा था in which direction he has to go to reach his police post. एक पुलिसमैन था, ठीक है, जो यहाँ पे उसकी पुलिस पोस्ट थी वो यहाँ से निकल के साउथ की तरफ गया चार किलोमीटर्स। उसके बाद उसने एक लेफ़्ट टर्न लिया, यानी अब वो ईस्ट की तरफ जा रहा है, और उसने दोबारा से चार किलोमीटर्स चला and then he takes another left turn और चार किलोमीटर्स ही वो चला। तो अगर आप इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करके देखो तो ये एक स्क्वायर की तरह बन जाएगा जिसकी चारों साइड्स होंगी फोर किलोमीटर की। तो क्वेश्चन में ये नहीं पूछा है कि, कि स्टार्टिंग पॉइंट से वो किस डायरेक्शन में है। अगर ये पूछा होता तो आपका आंसर होता ईस्ट, बट पूछा क्या गया था कि उसको पुलिस पोस्ट वापस जाने के लिए किस डायरेक्शन में जाना है, यानी उसको इस डायरेक्शन में जाना था, राइट। तो आपका आंसर हो जाएगा वेस्ट। अगर रेफरेंस के लिए चाहिए तो हम ये डायग्राम बना लेते हैं। सो आप देख सकते हैं कि हमारा जो आंसर है वो है ऑप्शन डी वेस्ट। तो मैंने जो आज फर्स्ट क्वेश्चन रखा है ये बहुत ही इजी सा क्वेश्चन रखा है, सो दैट आपका north east, south east, north west, south west ये वाला जो कॉन्सेप्ट है बेसिक, इसका हम बहुत अच्छे से अंडरस्टैंडिंग कर लेंगे। उसके बाद हम और क्वेश्चंस देखेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Given that A is to the south of B. अब देखो ए जो है वो बी के साउथ में है, ठीक है, तो हम बी को ऊपर रखेंगे, ए को नीचे। उसके बाद हमें गिवन है C is to the east of B, तो बी यहाँ पर आएगा, सी उसके राइट पे आ जाएगा। तो ये हमारी जो डायग्राम बन गई। अब क्वेश्चन में फर्स्ट पार्ट में हमें क्या पूछा है, Direction of B with respect to A. B की डायरेक्शन ए के रिस्पेक्ट में क्या है? तो जब हम ए से देखेंगे तो ए के नॉर्थ पे है ना बी, तो बी जो है वो ए के कहाँ है? नॉर्थ पे। तो इसका आंसर आ जाएगा आपका नॉर्थ। ये जो ऑप्शंस हैं ये आपके सेकंड और थर्ड पार्ट के लिए हैं, ठीक है। Direction of A with respect to C, C पे खड़े होके अगर आप देखो ए आपके किस साइड पे है या किस डायरेक्शन में है, तो ये कौन सी डायरेक्शन हुई? ये आपकी हो गई साउथ वेस्ट, ठीक है, साउथ वेस्ट। इसको करने का एक और वे ये है कि जहाँ पर सी खड़ा है आप वहाँ पर ही अपना ये जो डायरेक्शंस है बना लो, north, south, east and west, and then see कि ये जो डायरेक्शन है ये कौन सी होगी आपकी, साउथ और वेस्ट के बीच में है, तो ये कौन सी डायरेक्शन है? साउथ वेस्ट, ठीक है। फिर थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट में पूछा है सी की डायरेक्शन बतानी है विद रिस्पेक्ट टू ए। पहले हमने बताई थी ए की direction with respect to C, अब हमसे उल्टा पूछा गया है। जब हमें ए पे खड़े होके देखना है कि सी किस डायरेक्शन में है, तो ये क्या डायरेक्शन होती है आपकी? नॉर्थ ईस्ट। तो इसको बिना गलती के करने का क्या मेथड हो जाएगा, यहाँ पे आपने अपनी डायरेक्शंस बना लेनी है north, south, east and west. तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये जो डायरेक्शन है नॉर्थ और ईस्ट के बीच में, it will be north east direction, right. तो इसका आंसर आपका हो जाएगा थर्ड पार्ट का नॉर्थ ईस्ट। तो अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। इसमें क्या बोला गया है, K is 40 metre south west of L. तो साउथ वेस्ट डायरेक्शन कहाँ पे होगी आपकी? तो साउथ वेस्ट होगी आपकी ये डायरेक्शन, राइट। के है साउथ वेस्ट पे, यानी अगर आप यहाँ पे एल बनाते हैं तो एल से अगर आप साउथ वेस्ट की ओर जाएंगे तो आपका के यहाँ पर होगा, ठीक है। उसी तरह से दिया है M is 40 metre south east of L. L से ही साउथ ईस्ट जाना है, साउथ ईस्ट डायरेक्शन आपकी इधर होगी। तो अगर आप इस डायरेक्शन में जाएंगे तो क्या है वहाँ पर एम, और डिस्टेंस जो है दोनों में ही 40 मीटर और 40 मीटर था, यानी ये दोनों ही पॉइंट्स जो हैं ये एक स्ट्रेट लाइन में कनेक्ट होंगे, क्योंकि ये जो आपका ट्रायंगल एक बन रहा है ये आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल है जिसकी ये दो साइड्स बराबर होती है। क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, M is in which direction of K। M की डायरेक्शन बतानी है के पे खड़े होकर। आप यहाँ पर अगर अपने आप को इमेजिन करें तो ये कौन सी डायरेक्शन होगी, जो हमने डायग्राम बनाई है वो इसी मैप के अकॉर्डिंग बनी है, जो ये होता है आपका north south east and west. तो उसी हिसाब से आपने बताना है एम की direction with respect to K क्या होगी। ये जो डायरेक्शन आपकी होती है ये होती है ईस्ट, तो इसका आंसर जो है आपका ऑप्शन डी ईस्ट आ जाएगा, राइट। अब तो हमने ये बात की जो क्वेश्चन में पूछा था एम की direction with respect to K, वो आपकी हो गई ईस्ट। बट अगर मैं आपसे अब पूछूं कि एल की डायरेक्शन बताओ विद रिस्पेक्ट टू के, तो ये कौन सी डायरेक्शन होगी? हमने ये डायरेक्शंस बना लेनी है north south east and west, और यहाँ पर अगर हम के को रखें तो एल किस डायरेक्शन में है? नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। एल है नॉर्थ ईस्ट किसके? के के, राइट। और अगर आपको एम के रिस्पेक्ट में देखना है कि एल की डायरेक्शन बताओ विद रिस्पेक्ट टू एम, तो वो क्या होगी? अगर आप यहाँ पे अपनी डायरेक्शंस बना लो नॉर्थ और यहाँ पर वेस्ट, तो क्या हो जाएगी? एल हो जाएगा नॉर्थ वेस्ट ऑफ एम, ठीक है। तो अब ये थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। A person is walking towards north for 15 kilometres, तो ये जो है उसका स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है, यहाँ से उसने स्टार्ट किया। डायरेक्शंस हम बना लेंगे for the reference. North direction में वो गया 15 किलोमीटर्स, उसके बाद उसने एक लेफ़्ट टर्न लिया। लेफ़्ट टर्न के लिए जिन्होंने पार्ट वन देखा है उनको पता है लेफ़्ट टर्न के लिए हम हमेशा एंटी क्लॉकवाइज देखते हैं, यानी कि अब वो जाएगा वेस्ट डायरेक्शन में और कितना चलेगा? 10 किलोमीटर्स, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद उसने एक राइट टर्न लिया और 10 किलोमीटर्स चला। राइट टर्न के लिए हमेशा ही जाना है क्लॉकवाइज, तो वेस्ट की तरफ जा रहा था और वो राइट टर्न लेगा तो क्लॉकवाइज में अगर आप देखो तो नॉर्थ होता है, तो he will go towards north और वो 10 किलोमीटर्स और चलेगा। उसके बाद बोला है उसने एक और राइट टर्न लिया और 30 किलोमीटर्स चला। राइट टर्न के लिए दोबारा नॉर्थ जा रहा था तो नॉर्थ से राइट टर्न यानी क्लॉकवाइज में देखो तो ईस्ट, राइट, तो वो ईस्ट की तरफ जाएगा और कितना चलेगा? 30। अब ये जो 30 है ये हमेशा ध्यान रखना है कि अगर आप यहाँ से कंपेयर कर रहे हो और ये 10 था तो ये 30 हमेशा ही बड़ा बनेगा। ये वाला पोर्शन आपका 10 होगा और यहाँ तक 20 होगा, यहाँ से लेके ये पोर्शन, राइट, 10 और 20 मिलके बन जाएगा 30, ठीक है। बट एनीवे क्वेश्चन में पूछा है which direction is he from the starting point. Currently वो यहाँ पर पहुँच गया था, स्टार्टिंग पॉइंट से देखो तो ये क्या डायरेक्शन बनती है। तो अगर आप इस डायरेक्शन में जाके देखो तो ये क्या डायरेक्शन होती है। इसके लिए आपने क्या करना है, दोबारा आप यहाँ पे अपना नॉर्थ साउथ बना सकते हो, नॉर्थ साउथ ईस्ट, ठीक है।
तो ये जो डायरेक्शन है ये क्या हो जाएगी आपकी नॉर्थ ईस्ट। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए नॉर्थ ईस्ट। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि ये जो डायरेक्शन है ये क्या है, ठीक है, ये स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग पॉइंट के रिस्पेक्ट में ये किस डायरेक्शन में था। सिर्फ डायरेक्शन पूछी थी तो हमने बता दिया कि नॉर्थ ईस्ट। बट अगर हमसे पूछा जाता कि ये जो डिस्टेंस है, ये स्ट्रेट डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस निकालने के लिए हमें एक ट्रायंगल बनाना पड़ता है, एक राइट एंगल ट्रायंगल। तो वो कैसे बनेगा, इस लाइन को अगर हम यहाँ पे स्ट्रेट ज्वाइन कर दें तो ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल जो है ये बन गया। यहाँ पे इसका ये 90 डिग्री होगा, ठीक है। तो हमें जो इसका ये रेड लाइन वाला डिस्टेंस है ये कैसे निकालना है, हम देखते हैं कि यहाँ पे एक स्क्वायर बना था, मैंने जैसे पहले भी बताया था, एक साइड 10 है, ठीक है, ये भी साइड 10 होगी। उसी तरह से अगर आप देखो तो ये साइड भी 10 होगी और जो ये पार्ट है यहाँ तक दिस इज़ ऑल्सो 10, राइट। ये टोटल आपका 30 था, अगर यहाँ पे 10 है तो यहाँ पर 20 होगा, परपेंडिकुलर जो होगा वो आपका 10 प्लस 15, क्योंकि ये 10 था और ये 15 था, तो कितना हो गया 25, राइट। तो हमें अब ये डिस्टेंस जो है ये हमें निकालना है। ये कैसे निकलता है, लेट्स सी। अगर आप इसको x मान लो तो हमें पता है x square is equals to 25 square plus 20 square, ठीक है। तो x निकालने के लिए यहाँ पे इसको अंडर रूट कर देंगे, तो इस फॉर्मूला से आप ये हाइपोटेन्यूज कैलकुलेट कर सकते हो। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। यहाँ पे गिवन है a boy walks 12 kilometres towards east. तो यहाँ से अगर वो स्टार्ट कर रहा है तो उसने 12 किलोमीटर्स चला टुवर्ड्स ईस्ट, उसके बाद 90 डिग्री क्लॉकवाइज टर्न लिया। 90 डिग्री क्लॉकवाइज, मैंने आपको बताया था ये जो भी एंगल्स बनते हैं नॉर्थ और ईस्ट के बीच में या ईस्ट और साउथ के बीच में, ये हमेशा 90 डिग्रीज बनते हैं। अगर आपने डायरेक्शन पार्ट 1 देखा है तो आपको ये पॉइंट याद होगा, ठीक है, 90 डिग्रीज। और एक और बात याद होगी कि क्लॉकवाइज टर्न क्या होता है, यानी जब भी राइट टर्न लेना है तो वो आपका क्लॉकवाइज आता है। अगर आप नॉर्थ जा रहे हो तो क्लॉकवाइज अगर आप घूम जाओगे और 90 डिग्रीज पे तो वो ईस्ट हो जाएगा, और अगर आप ईस्ट से क्लॉकवाइज टर्न ले रहे हो तो आप साउथ की तरफ मुड़ जाओगे। तो 90 degree clockwise is nothing but it is right turn, ठीक है। जो अभी तक हम कर रहे थे कि द पर्सन टर्न्स राइट, उसी को लिखने का दूसरा तरीका है 90 डिग्री क्लॉकवाइज, ठीक है। इसमें ऐसी कोई इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है, ओके।
अब बोला है कि राइट टर्न लेके यानी 90 डिग्री क्लॉकवाइज जाके उसने 20 किलोमीटर्स चला। जब वो ईस्ट से 90 डिग्री क्लॉकवाइज वाला टर्न ले रहा है या राइट टर्न ले रहा है तो वो साउथ की तरफ जाने लग जाएगा और वो 20 किलोमीटर्स चल देगा। उसके बाद उसने राइट टर्न लिया और 33 किलोमीटर्स चला। साउथ से राइट टर्न यानी वेस्ट क्लॉकवाइज है ना, तो 33 ये हमने बना दिया यहाँ तक। तो अब पूछा गया है how far is he from the starting point. Direction नहीं पूछी गई, डायरेक्शन क्या होती स्टार्टिंग पॉइंट से? अगर आप डायरेक्शन बताना चाहो, डायरेक्शन क्या होगी इस केस में? डायरेक्शन होगी साउथ वेस्ट, ठीक है, बट हमें डायरेक्शन नहीं पूछी है, हमें क्या पूछा है? डिस्टेंस। तो हमें ये वाला जो डिस्टेंस है ये कैलकुलेट करना है। ये कैसे कैलकुलेट होगा? एक राइट एंगल ट्रायंगल बना के। तो ये आपका जो राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। कैसे डिस्टेंस निकलेगा? अगर आप देखो, अगर यहाँ पे हम परपेंडिकुलर बना रहे हैं तो जो ये डिस्टेंस है ये 12 होगा और ये जो डिस्टेंस है आपका ये 20 हो जाएगा, क्योंकि ये 20 और ये 20 बराबर होने वाला है। यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है 12 है, तो ये जो बचा हुआ डिस्टेंस है इस लाइन का ये कितना होगा? 33 में से आपको 12 माइनस कर लेना है, तो आपका आंसर क्या होगा? 21। यहाँ पे 20 है, यहाँ 21, तो ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम लगा के। सो लेट्स सी, यहाँ पे डिस्टेंस था 21, ये डिस्टेंस था आपका 20। तो ये कैसे कैलकुलेट होता है? अगर आप इसको x रखोगे तो हमें पता है x का जो स्क्वायर होता है वो किसके बराबर होता है? 20 का स्क्वायर प्लस 21 का स्क्वायर। यही कहती है आपकी पाइथागोरस थ्योरम। तो जब आपको x निकालना है तो यहाँ से ये स्क्वायर हट के दूसरी साइड जाके अंडर रूट बन जाता है। तो इसको कैलकुलेट करते हैं, 400 प्लस 441 यानी 841, और ये किसका अंडर रूट होता है? 29 का, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा 29। ये जो स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट के बीच का डिस्टेंस है ये आपका 29 किलोमीटर्स आ जाएगा। तो ये आपका पाइथागोरस थ्योरम से भी कुछ क्वेश्चंस निकल सकते हैं जहाँ पे आपको straight distance between starting point and ending point अगर पूछ लिया या इस तरह से कुछ डिस्टेंस निकालना है जहाँ पे डायरेक्टली नहीं गिवन, तो वो आप इस तरह से निकाल सकते हैं। ओके, तो एक और क्वेश्चन देखते हैं पाइथागोरस थ्योरम पे ही बेस्ड, ताकि थोड़ी और क्लैरिटी मिल जाए किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। Car travels 25 kilometres towards south from a garage, ठीक है, यहाँ से उसका जो है स्टार्टिंग पॉइंट है, उसने 25 मीटर जो है साउथ चल लिया, उसके बाद एक लेफ्ट टर्न लिया, साउथ जा रहे हैं लेफ्ट टर्न, तो साउथ से लेफ्ट टर्न क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज देखना है, ईस्ट, तो वो अब ईस्ट की तरफ जाएगा और कितना चलेगा, 30 किलोमीटर्स। उसके बाद उसने एक राइट टर्न लिया और 15 किलोमीटर चला। राइट टर्न क्या होता है, राइट टर्न होता है क्लॉकवाइज, तो ईस्ट जा रहा था क्लॉकवाइज में आता है साउथ, तो वो साउथ की तरफ जाएगा और 15 किलोमीटर्स चलेगा। यहाँ पे उसका जो है एंड पॉइंट है। क्वेश्चन में पूछा है how far is car from the garage and in which direction. तो स्टार्टिंग पॉइंट से वो अब कहाँ पे है और किस डायरेक्शन, डायरेक्शन देखते हैं पहले, वो तो आप आराम से देख सकते हो। यहाँ पे अपना नॉर्थ साउथ बनाओगे तो ये साउथ और ईस्ट के बीच में है, तो डायरेक्शन हो जाएगी south east. But south east में भी हमें दो ऑप्शंस गिवन है, एक में 70 डिस्टेंस दिया है, एक में 50। इन दोनों में से ही एक सही आंसर होगा, बट कौन सा, उसके लिए हमें ये जो डिस्टेंस है वो कैलकुलेट करना पड़ेगा। कौन सा डिस्टेंस, जो ये वाला डिस्टेंस है ये कैलकुलेट करना पड़ेगा। इसके लिए हमें बनाना पड़ेगा एक right angle triangle. So now we know कि इन दोनों में से ही कोई सही आंसर होगा। साउथ ईस्ट डायरेक्शन हमने बता दी कि यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट था और ये आपका एंडिंग पॉइंट था। डिस्टेंस निकालने के लिए राइट एंगल ट्रायंगल जो हम बनाएंगे वो कुछ यहाँ पे इस तरह से बनेगा। तो ये जो हाइपोटेन्यूज का डिस्टेंस है, जो x है, इसको निकालने के लिए हमें बेस का डिस्टेंस, बेस की लेंथ और परपेंडिकुलर की लेंथ पता होनी चाहिए। यहाँ तक वी नो कि ये 25 है स्टार्टिंग से लेके यहाँ तक, और इस पॉइंट से लेके अगर आप नीचे तक देखो तो ये 15 होगा, राइट। साथ ही अगर आप बेस का डिस्टेंस देखो तो वो क्या होगा, ये 30 था, राइट, ये टोटल, तो ये पूरा डिस्टेंस भी आपका 30 होगा। तो अब हमें पता है कि ये बेस 30 है, परपेंडिकुलर इज 15 प्लस 25 कितना हो जाता है, 40, 30 और 40, और हमें निकालना है x। तो इसके लिए बस एक कैलकुलेशन करनी है, क्या होगी वो, x is equal to under root of 40 square plus 30 square. तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अंडर रूट ऑफ 1600 है ना, 40 का स्क्वायर, 30 का स्क्वायर हो जाएगा 900, तो बनेगा अंडर रूट ऑफ 2500। आंसर हमारा हो जाएगा डी ऑप्शन 50, है ना, 2500 का स्क्वायर रूट होता है 50। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। A man walks 5 kilometre toward south. तो इस क्वेश्चन में हमें देख लेना पहले ही कि डायरेक्शन पूछी है, डिस्टेंस नहीं पूछा, ठीक है। तो हमें उसी हिसाब से इसको अप्रोच करना है। सबसे पहले उसने अगर यहाँ से स्टार्ट किया और वो साउथ की तरफ गया फाइव किलोमीटर्स, वहाँ से उसने एक राइट टर्न लिया। साउथ से राइट टर्न यानी क्लॉकवाइज में देखो तो वेस्ट, तो now he will walk towards west और वो कितना चलेगा, थ्री किलोमीटर्स। उसके बाद उसने क्या करना है, एक और लेफ्ट लेना है। अगर वेस्ट से वो लेफ्ट टर्न ले रहा है यानी एंटी क्लॉकवाइज में साउथ बनता है, तो अब वो साउथ की तरफ जाएगा और वो कितना चलेगा, four kilometres. But that's not all, he goes back ten kilometres straight. Back यानी बिल्कुल ही ऑपोजिट डायरेक्शन, अभी वो जहाँ जा रहा था वहाँ से बिल्कुल उल्टा जाना है। तो यानी अगर वो यहाँ पहुँच गया था चार किलोमीटर्स चल के, तो अब उसने जाना है टेन किलोमीटर्स कुछ इस डायरेक्शन में टुवर्ड्स नॉर्थ। एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो पॉइंट है ना, यहाँ तक ये फोर किलोमीटर्स था और यहाँ तक ये फाइव, टोटल बनता है नाइन। तो टेन किलोमीटर्स अगर उसने चला है तो आपको इस पॉइंट से थोड़ा ऊपर ही लेके जाना पड़ेगा उसको, ठीक है। इन चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि आंसर हमारा जो है वो गलत ना हो। अब हमसे पूछा गया है in which direction is he from the starting point. ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट था, अब उसकी जो डायरेक्शन है वो क्या हो जाएगी, नॉर्थ वेस्ट। आपका आंसर आ जाएगा नॉर्थ वेस्ट। ये मैंने आपको क्यों बोला कि इस पॉइंट से ऊपर लेके जाना है, अगर आप यहाँ तक बना देते एकदम रफली तो वो गलत हो जाता, आपका आंसर वेस्ट आ जाता जो कि गलत होता, राइट। और ऑप्शंस में उन्होंने वेस्ट भी दिया है टू कंफ्यूज यू। तो आपने हमेशा इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि अगर यहाँ तक ये नाइन किलोमीटर्स बन रहा था and he goes back ten kilometres, तो उसको ऊपर लेके ही जाना है सो दैट आपका आंसर जो है कभी भी गलत ना हो। ओके, तो हर बार की तरह इस बार भी एक ट्राई दिस योरसेल्फ क्वेश्चन है जो सॉल्व करके आपने ए बी सी डी जो भी सही आंसर होगा वो कमेंट करना है। तो मैं आपको एक क्वेश्चन थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ और आज मैं आपको एक हिंट भी दूंगी इसको सॉल्व करने की। Reena walked from A to B ten feet towards east, उसके बाद राइट टर्न लेके she walk three feet, उसके बाद एक और राइट लिया और फोर्टीन फीट चला। How far is she from A? तो हिंट आपकी ये है, इस क्वेश्चन में आपकी पाइथागोरस थ्योरम लगेगी, राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा और आपको जो ये फॉर्मूला था x is equals to under root of base square plus perpendicular square, है ना, हाइपोटेन्यूज निकालने का, इसके थ्रू ही आपका जो आंसर है वो निकलेगा। तो आपने मेरे को इसका आंसर कमेंट करके बताना है। इस क्वेश्चन का सोल्यूशन मैं आपको DIRECTION SENSE पार्ट थ्री जो वीडियो होगी उसमें दे दूंगी। So that's all from my side. और मैं यही कहना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और अगर आपको कोई डाउट्स हैं, अगर आपको कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं तो आप हमें INSTAGRAM पे, Facebook पे कहीं भी अप्रोच कर सकते हैं। So that's all from my side. Thank you so much and all the very best to all of you.